Hello everyone, welcome back to our channel Billion Education, where we aim to reach and teach billion population. So guys, geology का जो पार्ट है उसमें थियरीज बहुत इंपॉर्टेंट है, इसमें से क्वेश्चन आएंगे आप लोग को, तो वो शुरू कर देता हूँ कि पहली थियरी continental drift को लेके कहाँ पे आई थी। 1620 में आई थी। Francois Bacon noted comfortable instances, instances along the opposite sides of mapped Atlantic coastlines. तो अटलांटिक के आजू बाजू में, आजू और बाजू में उन्होंने देखा कि जो वर्ल्ड है वो लग रहा है कि कनेक्टेड थे। आप लोग जिगजैग पजल खेलते हो ना कि इस पार्ट को जोड़ो यहाँ पे, तो देखिए ये आज देखिए ये, ये पाए कि ये जो साउथ अमेरिका है वो अफ्रीका से जुड़ा हुआ लग रहा है। अदरवाइज ये देखिए ये हमको फाइनली गाइस यहाँ पे जाना है। तो आज देखिए वर्ल्ड कैसा है, ये बहुत दूर है, अफ्रीका बहुत दूर है, अंटार्कटिका साउथ में है, इंडिया आज यहाँ पहुँच चुका है, ऑस्ट्रेलिया यहाँ, अफ्रीका को वहीं पर रखते हैं और साउथ अमेरिका को यहाँ ले जाते हैं। इस तरह से रियलिटी है। तो पहला जो ऐसे ही जो दिख रहा है ये कोस्ट लाइन, तो बोलते हैं देखिए ये लग रहा है कि जुड़े हुए हैं, ये देखिए एकदम परफेक्ट एकदम मैच खा रहे हैं, ऊपर से, ऊपर से, अभी नीचे नहीं जा रहे हम लोग, ऊपर से। ये किसने 1620 में बेकन ने देख लिया। नेक्स्ट 1858 में एंटोनियो स्नाइडर पेलेग्रिनी ने suggested that the continents were linked during Carboniferous period. Carboniferous आप लोग को याद होना चाहिए, पैलियोजोइक एरा का एक एपॉक है, तो पैलियोजोइक एरा में ये आता है। उस टाइम पे बोलते हैं कि कॉन्टिनेंट्स जुड़े हुए थे। He observed that plant fossils in coal bearing strata of that age were similar in both Europe and North America. मतलब क्या, आप वर्ल्ड मैप पे देखेंगे आज गाइस, एक सेकेंड वर्ल्ड मैप को खोल लेता हूं मैं, वहां से आप लोगों को पूरी चीजें पता चल जाएंगी। हम्म, ये रहा मैप, ये देखिए जो बोलते हैं नॉर्थ अमेरिका में जो यहाँ पे फॉसिल फ्यूल मिले ना गाइस, फॉसिल फ्यूल्स, वो मैच किए कोल के अंदर। कोल किससे बनता है गाइस, जब कोई दब जाता है प्लांट का पार्ट और एनिमल्स का पार्ट, तो वो कार्बन और हाइड्रोजन का कॉम्बिनेशन रहता है ना। तो प-, बोले कि ये वाला पार्ट में जो है और ये वाले पार्ट में जो है, दोनों मैच खा रहे हैं।
हर जगह का जो रहता है कंपोजिशन अलग-अलग रहता है, जैसे ये वाले का मैच खाएगा ये वाले से, तो यही पता चल गया कार्बनिफेरस। कार्बनिफेरस मतलब टूल्स के फॉर्म में, फॉसिल फ्यूल्स के फॉर्म में, ठीक है। तो देखिए ये जो है सपोर्टिव स्ट्रक्चर्स हैं। अब चलते हैं हम लोग, यही डायग्राम को यूज करेंगे हम लोग। 1885 में the famous Austrian geologist Edward Suess identified similarities between plants fossils from South America, India, Australia, Africa and Antarctica to suggest that the name Gondwana, पहली बार गोंडवाना आया after the indigenous homeland of the Gond people of India. Gond people आप लोग देखो, गोंड ट्राइब जो बोलते हैं हम लोग की, गोंड हैं, मुंडा, संथाल, ये सब हमारे इंडिया के ओरिजिनल ट्राइब, और गवर्नमेंट इनको शेड्यूल्ड ट्राइब्स इनको बचाना चाहती है। तो ज्योग्राफी में भी देखिए कितने इंपॉर्टेंट है, तो इनका नाम गोंड ट्राइब से हमारे यहाँ। तो देखिए ये क्या बोलते हैं कि जो यहाँ पे प्लांट दबे नीचे ना, मतलब ये लोग सेम क्लाइमेट में रहे होंगे एक साथ किसी ज़माने में, और वो दब गए तो वहाँ के फॉसिल फ्यूल भी जो गाइस है ना सेम है। एक सेकेंड, वो सेम है, ये देखिए। तो ये देखिए पूरा का पूरा जो पार्ट है कनेक्टेड है। तो ये सब जगहों पे जो प्लांट दब के बने थे वो सब जगह एक ही थे। इसका मतलब क्या फिर से कि ये लोग जुड़े होंगे पास्ट में, और वो पूरे लैंड को एक साथ क्या बोल दिया, गोंडवाना। ध्यान रखना इसमें नॉर्थ अमेरिका, यूरोप और हमारा यूरेशिया जिसको हम लोग रशिया बोलते हैं, ये तीनों का नाम नहीं है, बाकी सबका नाम है। साउथ अमेरिका, अफ्रीका और ऑस्ट्रेलिया और इंडिया, अंटार्कटिका। अब उसके बाद he defined it as the ancient supercontinent. Supercontinent मतलब कई कॉन्टिनेंट, आज जो हम लोग देखते हैं ना सात कॉन्टिनेंट, अब ये सब अलग-अलग कॉन्टिनेंट है गाइस आज, लेकिन उस टाइम पे आप कैसे बोलेंगे सुपर कॉन्टिनेंट, जो कई कॉन्टिनेंट से मिलके बना है Gondwana land, surrounded by ancient ocean named Tethys sea. तो मतलब समझिए ये पूरा गोंडवाना और ये पूरा यूरेशिया प्लेट गाइस, ये यूरेशिया प्लेट, इनके बीच में जो हमारी ओशन थी वो थी टेथिस। आज इसका नामो निशान नहीं। 1910 में American physicist and glaciologist Frank Bursley Taylor propose the concept of continental drift. ये कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट हुए हैं, समुद्र की सतह पे कैसे कोई लकड़ी घूमती रहती है, वैसे ऐसे ही जो प्लेट्स हैं वो मूव हुए हैं guys. To explain the apparent geological continuity of the American Appalachian Mountains belt extending from Alabama to Newfoundland with the Caledonian Mountains of northwestern तो बोलते हैं अच्छा ये जो है ना अल्पलाशियन माउंटेन गाइस, ये ओल्ड फोल्ड माउंटेन है, ये अलग है, ये अलग है। वेस्ट ऑफ नॉर्थ अमेरिका में जो रॉकीज माउंटेन है, ये कैसे हैं गाइस, ये यंग फोल्ड माउंटेन है, नए हैं ये, ये पुराने हैं। तो बोलते हैं ये। और इसी तरह से यूरोप का कैलिडोनियन जो माउंटेन है, यहाँ पे सिमिलैरिटी पाई जाती है। ये देखिए, भले इनको आज ये सेपरेट रहे लेकिन एक टाइम पे जुड़े थे। डायग्राम्स बहुत उम्दा है गाइस, उनसे ही हमको सपोर्ट मिलता है। ये देखिए, ये अपलाशियन माउंटेन्स, इसको मैंने आप लोग को क्या यूज़ करने के लिए बताया था कि जो रिसोर्सेज हैं फॉसिल फ्यूल, इसी को हम लोग यूज़ करेंगे माउंटेन्स के कनेक्शन बताने के लिए। ये देखिए, ये आपको एग्जाम में लिखने को आएगा गाइस। ये अपलाशियन माउंटेन्स ईस्टर्न है, यहाँ पे वेस्टर्न पार्ट में रॉकीज माउंटेन है। ये पार्ट के जो कॉन्स्टिट्यूएंट हैं और जो डायग्राम है वो इस पार्ट से मिलते हैं। मतलब क्या गाइस, ये वाला जो पार्ट है ये जुड़ा हुआ था इस वाले पार्ट से, ठीक है, ये ध्यान रखना है। आप लोग लकी हो गाइस कि इस साल के सिलेबस में सब इमेज के साथ बताया गया है। स्कॉटलैंड एंड स्कैंडिनेविया, स्कैंडिनेविया में कौन कौन से कंट्रीज आते हैं गाइस? नॉर्वे, स्वीडन और फिनलैंड, ये स्कैंडिनेवियन कंट्रीज बोलते हैं इनको। Occurring on two opposite sides of Atlantic Ocean. आज अटलांटिक ओशन के अलग अलग साइड पे ना गाइस ये लोग, आप लोग देखें ना, आज बीच में अटलांटिक ओशन आ चुका है, यहाँ पे अटलांटिक ओशन आ चुका है, अदरवाइज ये पहले एक ही थे। चलिए, सॉरी आप लोग को अगर दिक्कत होगी गाइस, मैं ऊपर नीचे आया, लेकिन आप लोग को समझाना जरूरी है डायग्राम के साथ। इससे अच्छा डायग्राम मैं पेज चेंज करूँगा, ज़्यादा कंफ्यूजिंग होगा, और आप लोग भी जब बुक पढ़ोगे तो आप लोग को भी मदद मिलेगी, अच्छा सर ने यहीं से बताया था। अल्फ्रेड वेगनर, असली इंसान जिसके ऊपर से पूरी continental drift, drift theory का नाम दिया जाता है। German meteorologist who spent his entire life to gather evidences repropose the theory of continental drift theory. इन्होंने माउंटेन्स में भाई चढ़ चढ़ के पढ़ाई की थी, अपना जिंदगी घलाया था। He compiled a considerable amount of data and suggested that during the late Permian, all the continents were once assembled into supercontinent named Pangaea, and meaning all earth, and Pangaea began to break apart after the beginning of Mesozoic era. Permian again जो पैलियोजोइक एरा है उसका एक पार्ट है। सबसे पहले अजोइक एरा था, अजोइक एरा के बाद पैलियोजोइक, पैलियोजोइक के बाद मेसोजोइक, फिर सेनोजोइक, फिर आज जो है नियोजोइक।
ठीक है, तो ये मेसोजोइक जो बोलते हैं स्टार्ट में और पर्मियन एंड होता है, तो इसको पांच भाग में बांट देते हैं ऐसे, इसलिए ये बात आप लोगों को ध्यान रखना है। तो एक सुपर था, अब वो नहीं जो गोंडवाना उससे आगे पहुंच गए, वो बोलते हैं उससे भी पहले चले जाइए, बोलते हैं पूरा अर्थ जो गाइस समझिए, आज मैं अर्थ का मैप बनाया था आपको इस तरह से, ठीक है, ये सॉरी अब बीच में मैं बनाता हूँ ये। अब ये जो सुपर मास है इसको इन्होंने बोल दिया कि ये पेंजिया था, और ये जो वाटर बॉडी है पूरी ये अराउंड में ये पैंथलासा बोलती है। तो पेंजिया ये सुपर एक जगह सब लोग जुड़े हुए थे, अब पैंथलासा, तो इन्होंने क्या बोला कि पर्मियन एज में, पैलियोजोइक के पर्मियन एज में ये सब एक साथ थे, लेकिन जैसे मेसोजोइक एरा स्टार्ट हुआ ये दूर दूर जाने लगे, और आज के करंट डे आप देख रहे हो drifted into their current position, तो आज की उसमें आ गए। 1937 South African geologist Alexander du Toit supported to the theory of, um, theory by drawing the illustrating maps a northern supercontinent called Laurasia, the assembled land mass of North America, Greenland, Europe and Asia. Asia में भी गाइस, एशिया में आप लोग ध्यान रखिए रशिया और चाइना, इंडिया नहीं, इंडिया नहीं इंक्लूड करिए क्योंकि इंडिया गोंडवाना का पार्ट है, ये लॉरेशिया है। As explanation for distribution of coal forming plants and widely scattered coal deposits in the northern hemisphere. Same हमने सदर्न के लिए क्या बोला था, वहाँ के जो प्लांट्स के फॉसिल्स हैं वो अलग हैं, यहाँ के जो प्लांट्स के फॉसिल हैं वो अलग हैं, तो इससे मालूम पड़ता है कि ये एक साथ जुड़े थे, ये मालूम पड़ता है एक साथ जुड़े थे साउथ वाले। Wegener's theory was also consistently promoted by eminent British geologist and geomorphologist Arthur Holmes. Arthur Holmes की थियरी आती है, बहुत इंपॉर्टेंट पर्सन है, इनके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है यूपीएससी में। In 1930s and 1940s through his renowned book called as Principles of Physical Geology. Physical geology मतलब जो चीजें दिखाई दे रही है हमको अर्थ के ऊपर। 1940 टू 1960 द ओशियन फ्लोर, और ये सब आप लोग को इलेवेंथ में ऑलरेडी जान चुके हो गाइज। आप लोग गाइज ये बहुत मेहनत से मैं प्रिपेयर करता हूँ आप लोग के लिए, अगर आप लोग को अच्छा लगे प्लीज़ ये सारी चीज़ें आप लोग ज़रूर शेयर करना। आ, बहुत सपोर्ट दिखा आप लोग ने हमारी पहले वीडियो को, एंड तक देखने की कोशिश करिए। आ, जितनी ज़्यादा ऑडियंस आती रहेगी उतनी ज़्यादा मेरा मन मोटिवेशन बना रहेगा ताकि मैं वीडियो प्रोड्यूस करता रहूँ। सेम चीज़ है, यही सब लिखी है, लेकिन अगर कोई आप लोग पढ़ोगे फिर बोरिंग लगेगा एग्जाम में, मतलब कि कैसे करें, इसलिए मैं, मुझे पता है कि ये लिंक कैसे है, डायग्राम बाय डायग्राम, इसलिए मैं बताने में भी आप लोग को जितना हो सकता है, क्योंकि ये लोग एक पैंथलासा देखिए यहाँ पे दिखाएंगे।
ये देखिए पेंजिया पैंथलासा। तो ये जो ऐसे थे, ऐसे ऐसे नहीं जाएंगे, ये कुछ ना गाइस ऐसे रोटेट होके ऐसे ऐसे लंबे जाते हैं, ये ध्यान रखिए। तो मैं वही कोशिश करता हूँ कि जितना अच्छा डायग्राम आप लोग को इजीली दे सकूँ वो देने की कोशिश करता हूँ। मेक श्योर आप इसे शेयर जरूर करना guys. The ocean floor topography was discovered through improvements in the geophysical surveying after World War II. Harris Hess, इनकी भी थियरी बहुत इंपॉर्टेंट है। हैरिस हेस की थियरी बताएंगे हम लोग, मैग्नेटिक मूवमेंट जब होता है वो सब थियरी हम लोग देखेंगे। Later professor of Princeton propose sea floor spreading, a pivotal very important concept in continental drift and plate tectonics. आज जो गाइस इनका आप लोग मालूम है, ये पार्ट जानते हैं आप लोग की कन्वेयर बेल्ट, जो कन्वेयर बेल्ट जैसा अर्थ का सरफेस काम करता है। इसके लिए आप लोग को मैं बार बार हर लेक्चर में बोलूँगा, भले आप लोग को अच्छा लगे लेकिन या ना लगे, इलेवेंथ और ट्वेल्थ की ज्योग्राफी साइड बाय साइड देखते रहिए। ट्वेल्थ की मत देखिए क्योंकि ट्वेल्थ की ह्यूमन ज्योग्राफी है, वो मत देखिए। इलेवेंथ की ज्योग्राफी, इलेवेंथ की geology और ट्वेल्थ की geology, ये साथ में करके पढ़ेंगे तभी आपको सारे कॉन्सेप्ट ईजिली समझ में आएंगे। तो क्या होता है सी, ये आप लोग को मालूम ओशियन फ्लोर होता है इस तरह से, और हमारा ये हमारा कॉन्टिनेंट हो गया, कॉन्टिनेंट। तो ये क्या ओशन की फ्लोर ना गाइस, ये नीचे नीचे जाती रहती है, नीचे नीचे, और मेल्ट होके वापस से ऊपर आती है, और यहाँ पे कुछ माउंटेन जैसा स्ट्रक्चर बना के लावा जैसे बाहर फेंकते हैं ना, माउंटेन बनता है। अगली बार ये फिर इसे धक्का, ये इस तरफ फिर से जाएगी, ये यहाँ आएगी, ये और अंदर जाएगी। तो आप ओवरऑल देखो तो कन्वेयर बेल्ट जैसा कॉन्सेप्ट दिख जाता है। कन्वेयर बेल्ट में देखे ना आप लोग, जैसे सामान आगे आगे जाते रहता है, वो चीज़ चालू है। फिर ये माउंटेन यहाँ धक्का दे दिया जाएगा और नया माउंटेन यहाँ पे आ जाएगा। फिर ये माउंटेन यहाँ घसकेगा, ये माउंटेन यहाँ और नया माउंटेन, तो तीन माउंटेन आपको अब दिखेंगे। और इनको इरोजन भी होता रहेगा तो ये कटते भी जाएंगे। इसे बोलते हैं कन्वेयर बेल्ट की थियरी, ठीक है। तो ये सब सपोर्ट किया कि कॉन्टिनेंट ड्रिफ्ट हो रहा है। तो ये कैसे हो रहा है, बोलते हैं जैसे कि आप लोग देखिए सरफेस पे गाइस ये कैसे माउंटेन मूव हो रहे हैं, बोलते हैं प्लेट उसी तरह से मूव हुए हैं। 1961 the American geologist Robert Dietz and Bruce Heezen and Harry Hess proposed that linear volcanic chains called as mid-oceanic ridges in the ocean basin are the sites of ocean floor spreading. जो स्प्रेडिंग है, जो मैं ये बना रहा हूँ, ये मैं क्या बना रहा हूँ, यहाँ से जो ये निकल रहा है ना गाइस, ये देखिए जो निकल रहा है ना, ये यहाँ से स्प्रेड होती जा रहा है, दोनों साइड ना ओशन स्प्रेड होगा। इसे और क्लियरली बना देता हूँ आप लोग के लिए, सब कुछ करेंगे हम लोग। तो समझिए यहाँ से ये हमारा नीचे जा रहा है, ये हमारा कॉन्टिनेंट का प्लेट हो गया, अलग कलर से दिखा देता हूँ, ये हमारा कॉन्टिनेंट का हो गया गाइस।
ठीक है। और ये हमारा ओशन का फ्लोर नीचे जा रहा है, तो ये नीचे जाएगा गाइस, यहाँ से पिघल के वापस से एक साइड यहाँ बनाएगा, एक साइड यहाँ भी कॉन्टिनेंट का प्लेट ले लेते हैं, और यहाँ भी सेम टाइम पे सबसाइड हो रही है। कौन सबसाइड मतलब अंदर जा रही है ओशन की प्लेट, ये नीचे जा रही है यहाँ पे, ये भी यहाँ से पिघल के वापस आएगी। अब पिघल के समझिए, अब नेक्स्ट कुछ सालों बाद ये इधर मिलेगा, ये इधर मिलेगा, अब नया लेयर मिलेगा, तो नया लेयर का माउंटेन, ये समझिए पुराना वाला माउंटेन इधर आ गया, नया वाला माउंटेन इधर, ये इधर, ये इधर। तो इस तरह से जब आप देखोगे ना लाइन से पूरे मिड जो हमारे अटलांटिक ओशन में पूरा हर जगह ऐसे ही हुआ है। देखिए यहाँ पे, यहाँ पे ये पूरा का पूरा इस तरह से पूरे माउंटेन्स बने हुए हैं, दोनों साइड, दोनों साइड, दोनों साइड। और इसे आप लोग देखोगे तो आपकी ज्योग्राफी में इसे मिड अटलांटिक रिज बोलते हैं। और ये सिर्फ अटलांटिक में इसलिए मिड अटलांटिक, और दुनिया में कहीं पर तो मिड ओशियानिक रिज, ओशन के बीच में। चलिए अब चलते हैं। The two geologists Fred Vine and Truman Matthews finally proposed a hypothesis that convincingly explained the magnetic reversal strips onto the ocean floor. They suggested that the new oceanic crust formed in the ocean of the in the process of ocean floor spreading acquired its magnetization in the prevailing global magnetic field. By linking this observation to Hess, Harry Hess का जो था sea spreading theory, they laid the most convincing foundation and proof for modern plate tectonics. समझा दूं इसे, चलिए थोड़ा ध्यान से सब्र बनाए रखना गाइस। हाँ इसी में बताता हूँ, चलिए इसे एडिट करता हूँ, क्लियर करता हूँ। ये देखिए, ये हमारा ओशन का फ्लोर, ये हमारा अगेन थोड़ा ऊपर कॉन्टिनेंट, ये अंदर गया है समझिए, और इसे भी मोटा करता हूँ। आप लोग को मालूम होना चाहिए गाइस, ये सब के अंदर क्या होता है, ये सब के अंदर हमारा आयरन होता है, जिसकी वजह से मैग्नेटिज्म होता है अर्थ के अंदर। ये मैं कई बार बता चुका हूँ आप लोग को। ये अंदर मेल्ट होगा गाइस, ठीक है। आज के टाइम पे गाइस समझते हैं कि आज के टाइम पे जो मैग्नेटिक मोमेंटम है, जो आयरन का मैग्नेटिक मोमेंटम, ये ई एस डायरेक्शन में, ठीक है। और ये आज ऐसा चला गया, चला गया सीधा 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 सीधा, ये मेल्ट भी होके आज ही बाहर भी आ गया गाइस। ये जो माउंटेन्स बनेंगे ना इस साइड में, इसके अंदर जो आयरन का मैग्नेटिक मूवमेंट है वो भी इस साइड ही होगा। पहला केस सॉल्व। अब हम लोग करते हैं कुछ साल बाद की थियरी। आज से आज से पचास साल बाद बोलते हैं कि इसकी जो मैग्नेटिक मूवमेंट है वो समझेगा इस, इस तरह से हो जाएगी, तो सबके अंदर इस तरह से ही होगी, क्योंकि अर्थ उस तरह से ही होगी ना, सबके अंदर ये टेढ़ी टेढ़ी ही रहेगी।
तो यहाँ पे जो माउंटेन बनेगा गाइस उसके अंदर भी टेढ़ी रहेगी। और आगे चलते हैं, अब उल्टा कर देते हैं इसे, ये अब इस तरह से है। अब यहाँ पे जो नया माउंटेन बनेगा वो, तो ये लोग क्या बोले कि हमेशा देखा गया ये थियरी कैसे सही है कि आज जो अर्थ की मैग्नेटिक मूवमेंट है, अगर समझिए आज अर्थ की मैग्नेटिक मूवमेंट इस साइड है तो हम लोग पीछे पीछे जाते हैं तो कुछ इस तरह से अर्थ की मैग्नेटिक मूवमेंट होगी। बोलते हैं जैसे हम लोग ना नज़दीक नज़दीक इस तरफ जाते हैं ना, ये माउंटेन्स को ऑब्जर्व करते जा रहे हैं ना, जो मैग्नेटिक मूवमेंट पास्ट में रही होगी वही मिलता है। मतलब क्या कि ये जो हमारा पार्ट है ओशन बेल्ट का, ये मेल्ट होके यही वापस आ रहा है, और मेल्ट होके जब वापस आता है तो ये कौन सा वाला मैग्नेटिक मूवमेंट जो जब उस टाइम पे बाहर निकला उस टाइम पे जो था, मैंने अपने एग्जाम्पल में वही देखा, फट से उसी सेकंड का ऊपर ले लिया। ये थियरी सही हो गई कि सी स्प्रेडिंग की थियरी सही है, और सी स्प्रेडिंग सही हो गया तो हमको मालूम है continental Drift भी हुआ था। ये जैसे आगे आगे बढ़ रहे हैं इस तरह कॉन्टिनेंट अलग भी हुए रहेंगे, क्योंकि ये क्या कर रहा है, यहाँ से धक्का दे के पूरे चीज़ों को अलग कर रहा है, तो इसी तरह से वो जो जहाँ पे जुड़े थे कॉन्टिनेंट वो गाइस टूटे होंगे, ये धक्का दिया होगा इसने, और जहाँ पे भी धक्का दे देख रहे हैं कि माउंटेन्स आ चुके हैं, मिड ओशियानिक रिज आ चुकी है ना यहाँ पे, ये बताया ना मैंने। ये बोलता है कि ये जो पॉइंट है गाइस ना हमारा, ये पॉइंट है, ये जुड़ा हुआ था, लेकिन इसने धक्का दिया, धक्का धक्का धक्का, सी स्प्रेडिंग थियरी की वजह से। कितनी मज़ेदार चीज़ थी। और ये कंफर्म कैसे हुआ? मैग्नेटिक मोमेंटम से। ये जो magnetic magnetic lines of force थे जो उस टाइम पे थे, अब ये हर एक के अंदर तो अब रुक, अच्छा अब माउंटेन, आप लोग बोलोगे सर माउंटेन का क्यों नहीं चेंज है? अरे माउंटेन में तो फिक्स हो गया ना, सॉलिड हो गया वो, तो उसके अंदर का मैग्नेटिक मोमेंट फिक्स हो चुका है। अब जो धरती के अंदर लावा है उसका चेंज होता रहेगा फ्यूचर के हिसाब से, और उसमें अगर जो भी फ्यूचर में आएगा उसी हिसाब का सॉलिड बन जाएगा। मस्त चीज़ है। तो होपफुली आप समझ पाओ, अगर नहीं भी समझ पाओगे तो मैं वापस से समझा दूंगा। क्या किए ये लोग, फिर से रिपीट कर देता हूँ। आज करंट डे अर्थ का मैग्नेटिक मूवमेंट है, तो उसके हिसाब से लोग करते हैं कि दो तीन साल ऑब्जर्व करते रहते हैं, मतलब पिछले पचास साल से ऑब्जर्व कर रहे हैं, तो ये क्या पाते हैं कि अर्थ आज आ, इसके साल ऐसे ऐसे होती जा रही है, ऐसे ऐसे होती जा रही है, मतलब इसके पहले क्या होगी जिस दिन हमने शुरू किया उसके पहले मतलब और ऐसी रही होगी, और साल पीछे जाए तो ऐसी ही रहेगी। उस हिसाब से ये लोग समझ गए कि मैग्नेटिक मूवमेंट दस साल बाद कितना, पचास साल बाद पहले कितना होगा, साठ साल पहले कितना होगा। उसी हिसाब से ये माउंटेन देखने पहुंच गए कि माउंटेन देखते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं, फिर उसके बाद देखते हैं। तो जो सेंटर के पास जहाँ से लावा निकलता है गाइस, वहाँ से वो लोग ने ऑब्जर्व किया कि जी हाँ, जितना नज़दीक जा रहे हैं, यहाँ से जितना नज़दीक जा रहे हैं कॉन्टिनेंट की तरफ, हमको पुराने वाले मैग्नेटिक मूवमेंट मिल रहे हैं, क्योंकि नए वाले तो बाजू में होंगे ना गाइस, जितना तो समझ सकते हो इमेजिनेशन जितना बता सकता था। अगर समझ में आता है गाइस प्लीज़ लाइक दबाना, ठीक है। चलिए।
तो Canadian professor Tuzo Wilson, Tuzo Wilson again very famous person for plate tectonics theory, offered a fundamental reinterpretation of Wegener's continental drift theory and became the first person to use the plate. देखिए बोला ना प्लेट टेक्टोनिक की थियरी बताने टूजो विल्सन बहुत इंपॉर्टेंट थे। To describe the division and pattern of relative movement between the different regions of earth surface. तो ये क्या बोल रहे थे, वो बोल रहे थे कि पूरा अर्थ ऐसे, ये बोले प्लेट्स हो रही हैं अलग, बस ये थ्योरी जो मैं स्टार्टिंग से आपको प्लेट्स ही बोल रहा हूँ, तो रादर देन मैं अभी बोलता स्टार्टिंग से ही प्लेट्स हम लोग बोल रहे हैं ताकि आपके दिमाग में क्लियर है कि प्लेट्स मूव हुए हैं। अब 1960 present day there was an increasingly wide acceptance of theory of plate tectonics, gaining a better understanding of the boundaries and structure of the lithospheric plates and several modern tools to approach. Uh, continental drift theory की बहुत सारी लिमिटेशन थी, वो लोग कुछ और समझ रहे थे, वो लोग को लग रहा था कि ओशियन नीचे नीचे ओशियन आती जा रहा है, प्लेट उनको नहीं समझ में आया। जैसा मैं आपको ये सब बना रहा हूँ ना गाइस, ये सब प्लेट्स बना के मैं दिखा रहा हूँ, वैसे उनको प्लेट्स नहीं पता था, ये तो हमें पता है ना आज, लेकिन वो बेचारे ऊपर ऊपर से देखते थे, धरती को ऊपर ऊपर से देखते थे, जो उनको लगता था वो उनको लगता था कि अलग हुए, तो उनको ये नहीं मालूम था कि नीचे से क्या हो रहा है, तो वही लिमिटेशन थी। लेकिन हमने देखा उस टाइम साइंस नहीं इतना अच्छा था, इसलिए बेचारे नहीं कर पाए। अगर ये वीडियो अच्छी लगे तो जरूर शेयर करना। मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, till then bye bye, have a great and nice day. Sayonara, लेकिन वादे के साथ जरूर मिलूंगा दोबारा।